Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime के इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Compound Unit क्या है और उसे कैसे बनाते हैं और उसका उप्योग किस तरह से करते हैं इसके पहले हमने आपको Simple Unit और Alternate Unit बनाना और उनका उप्योग करना बताया था अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो देख लें जिससे की Compound Unit को समझना और उस पर काम करना आपके लिए आसान हो जाएगा चलिए अब समझते हैं Compound Unit के बारे में Alternate Unit वाली वीडियो में आपने देखा कि हमने क्विंटल में सामान खरीदा और किलोग्राम में बेचा और इसके लिए हमने दो Simple Units को Alternate Unit बना कर उप्योग किया अब हमारे बिजनस की और ग्रोथ हो रही है हम बड़े पैमानी पर बिजनस कर रहे हैं तो निश्यत रूप से और ज्यादा क्वांटिटी में माल खरीदेंगे पहले हम क्विंटल में माल खरीद रहे थे अब टन में माल खरीदेंगे और उसे क्विंटल और किलोग्राम में बेचेंगे इसके लिए हमें तीन यूनिट्स की जरुरत होगी टन, क्विंटल और किलोग्राम यहाँ पर हम आपको बता दें कि एक टन में 10 क्विंटल होते हैं और हमने बताया था एक क्विंटल में 100 किलोग्राम होते हैं और इस तरह एक टन में हुए 1000 किलोग्राम अभी हमारे पास quintal और kilogram की unit पहले से ही बनी हुई है अब हम ton की unit और बना लेते हैं हम ton की simple unit बना रहे हैं number of decimal place में हम 3 ले रहे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि एक ton में 1000 kg होते हैं और जब हम items को kilogram में sell करें तो tally उसे accept कर ले अब हमारे पास 3 units हो गई हैं ton, quintal और kilogram stock items बनाते समय हमें quintal और kilogram की alternate unit बनाना तो पहले से ही आता है अब हम ton और quintal को आपस में जोड़ना भी सीख लेते हैं उसके लिए हमें compound unit बनाना होगी अभी हम unit creation screen पर हैं compound unit बनाने के लिए पहले हमें unit type को simple से change करके compound करना होगा उसके लिए हम backspace key को प्रेस कर रहे हैं और types of units में से compound select कर रहे हैं अब यहाँ पर हमें ton को quintal से जोड़ना हैं इसलिए यहाँ पर first unit में लेंगे ton जैसा कि यहाँ आप उपर example में देख सकते हैं कि 1 kg बराबर 1000 g होता है इसी तरह conversion में हमें ton और quintal दोनों का संबंध पताना होगा हमें पता है कि 1 ton में 10 quintal होते हैं तो यहाँ conversion में हम type करेंगे 10 और second unit में हमें quintal select करना होगा इसके बाद हम इस screen को accept कर लेंगे हमने पिछली वीडियो में इसी company में अपने stock item rice के लिए alternate unit का उप्योग करते हुए transactions record किये थे और जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि जब हम किसी unit को लेकर transactions कर लेते हैं तो उस stock item की unit में कोई भी alteration नहीं हो सकता इसलिए हम एक नया stock item wheat और बना लेते हैं जिससे इन तीनों units को एक साथ उप्योग करके देख सकें देखिए stock item creation screen आ रही है हम name में ले रहे हैं wheat under में primary units में हमारी basic unit है kilograms alternate unit में हम select करेंगे ton of 10 quintal अब जैसा कि आप जानते हैं एक quintal में 100 kg होते हैं अब हम wear में type करेंगे one quintal is equal to 100 kg ये देखिए इस तरह से यहां सभी units आपस में link हो गई हैं एक टन बराबर 10 quintal और एक quintal बराबर 100 kg अब आप इस item को किसी भी unit में खरीदें या बेचें इसका conversion automatically हो जाएगा हम इस screen को accept कर लेते हैं आईए अब हम एक purchase voucher बना लेते हैं पार्टी अकाउंट नेम में supplier ये select करेंगे purchase leisure में purchase account और यहां name of item में लेंगे wheat हम पांच टन गेहूं खरीद रहे हैं इसलिए यहां quantity में पांच टाइप करके उसके साथ ton के लिए tea type करेंगे यह देखिए पांच टन टाइप करते ही unit convert होकर 5000 kg अपने आप आ गया है rate में ले लेते हैं 20,000 रुपए प्रति टन उसके लिए 20,000 लिखकर enterprise करें और पर में ton के लिए tea type करें और enterprise करें देखिए amount में पांच टन का amount आ गया है अब इसे control A से accept कर लें अब हम एक sales voucher बना लेते हैं यहाँ पर party account name में हम customer A सिलेक्ट कर रहे हैं यहाँ sales लेजर में sales account सिलेक्ट करेंगे और यहाँ item में wheat सिलेक्ट कर रहे हैं हमने 12.5 quintal माल बेचा है तो यहाँ 12.5 के बाद type करेंगे q और enterprise करेंगे और अब इस voucher को accept कर लेंगे अभी हमने जो sales voucher बनाया यदि आप उसका print out alternate unit के साथ चाहते हैं तो उसके लिए पहले page up key प्रेस करें अब control और P प्रेस करें यहाँ हमें कुछ configuration करना होगा उसके लिए F12 या C प्रेस करें अब यहाँ show quantity with alternate unit और show alternate unit in separate column यदि yes है तो ठीक और यदि no है तो उन पर जाकर enterprise करें ऐसा करते ही यह option yes हो जाएंगे इसके बाद इस window को accept करें अब preview के लिए आई प्रेस करें फिर zoom करें देखें यहाँ पर हमारा bill किलोग्राम में और उसके साथ ही टान और कुंटल में भी दिखाई दे रहा है चलिए अब हम इस stock item की report भी देख लेते हैं stock item monthly summary आ रही है हम यहाँ enterprise कर रहे हैं अब यहाँ F12 प्रेस करके alternate unit को yes करके इस window को accept कर लेते हैं यह देखें पूरी report टान कुंटल और किलोग्राम में दिखाई पड़ रही है तो इसी के साथ ही वीडियो समाप्त होती है धन्यवाद झाल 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 झाल